बच्चों, मैं सुमित्रा गौतम। आज हम कक्षा नवम की पुस्तक क्षितिज के काव्य खंड को पढ़ेंगे। पाठ एक, साखियाँ। पहले हमने पिछली कक्षा में, पिछले दिन, पहले के दिन हमने पढ़ा था दोहा नंबर पाँच तक। उसमें हमने पूरा समझा था, उसमें आया था कि हिंदू मुआ राम कई रा, मुसलमान खुदा, यानी हिंदू तो राम को पुकारते हैं और मुसलमान खुदा को पुकारते हैं। कहे कबीर सो जीवता जो तू के निकट न जाए। कबीरदास जी कहते हैं कि जिंदा रहते तो दोनों के निकट नहीं जाते, न तो मुसलमान खुदा के पास जाते हैं, न जो हिंदू हैं वो राम के पास जाते हैं। अब इसके आगे के जो दोहे हैं बच्चों वो हम पढ़ेंगे। उसका आगे का है छठे नंबर का, काबा फिरी काशी भया रामई भया रहीम, मोट चून मैदा भया बैठी कबीरा जीम। काबा फिरी काशी भया, कबीरदास जी कहते हैं आप चाहे काबा जाएं चाहे आप काशी जाएं। हिंदू तो कहाँ जाते हैं बच्चों? काशी में जाते हैं। मुस्लिम धर्म के लोग कहाँ जाते हैं? काबा में जाते हैं। और वो जा कर के जो हिंदू हैं वो क्या करते हैं? राम को पुकारते, राम ही भया रहीम। वो हिंदू लोग तो राम को पुकारते हैं और मुस्लिम लोग जो है वो किसको पुकारते हैं बच्चों? रहीम को पुकारते हैं। तो देखो इसमें क्या है, राम ही भया रहीम, राम ही रहीम है और रहीम ही राम है। वो जाकर के चाहे हिंदू राम को पुकारे, चाहे मुसलमान लोग किसको पुकारे बच्चों? रहीम को पुकारे, लेकिन वो दोनों क्या है? एक ही है। मोट चून मेदा भया बैठ कबीरा जी। किस तरह से एक है बच्चों? जिस तरह से कबीरदास जी उदाहरण देते हुए कह रहे हैं कि जिस प्रकार गेहूं के पीसने से आटा बनता है, मोट यानी गेहूं, गेहूं के पीसने से आटा बनता है और आटे को और बारीक पीस दिया जाए ना बच्चों तो वो क्या बन जाता है? मैदा बन जाता है। लेकिन अंत में तो क्या है बच्चों? दोनों ही खाने के काम आते हैं। अंत में क्या काम आते हैं बच्चों? दोनों ही खाने के काम आते हैं। इसी तरह से चाहे राम को हो चाहे रहीम को, ये तो दोनों ईश्वर ही है। जिस तरह से हम आटे की बनी हुई चीज़ खाएं चाहे मैदा की बनी हुई चीज़ खाएं, अंत में दोनों ही खाने के काम आती है। दोनों ही बैठकर जीमते अर्थात खाते हैं। और इसी तरह से मुसलमान और हिंदू मिलकर के राम को ही पुकारते हैं और रहीम को पुकारते हैं और दोनों क्या है? एक ही ईश्वर है। समझ में आया बच्चों? अगला देखो, ऊंचे कुल का जन्मिया जे करनी ऊंच न होए, सुबरन कलश सुरा भया साधु निंदा सोए।
सुबरन कलश सुरा भया। सुरा का अर्थ क्या आता है इसमें? शराब। तो देखो, ऊँचे कुल का जन्मिया। कबीरदास जी कह रहे हैं, जिस प्रकार ऊँचे कुल में जन्म लेने से कोई इंसान अच्छा नहीं बन जाता। बच्चों, कोई भी ऊँचे कुल में जन्म ले ले, लेकिन उससे इंसान बड़ा नहीं बन सकता। बड़ा बनने के लिए क्या करना पड़ता है? उसको अच्छे कर्म करने पड़ते हैं, अच्छी करनी पड़ती है। करनी यानी कर्म। ऊँचे कुल का जन्म या जे करनी ऊँची न होए। ऊँचे कुल में जन्म ले लो, लेकिन कर्म अच्छे मत करो, कर्म अच्छे न हो तो वो अच्छा व्यक्ति नहीं कहला सकता। इसी तरह से कुल में, ऊँचे कुल में जन्म लेने से कोई इंसान अच्छा नहीं बनता, उसके कर्म अच्छे हैं तभी तो वो इंसान बनता है। अगर वो अच्छे कर्म नहीं करे ना बच्चों, तो क्या होगा कि वो कितना भी ऊँचे कुल में ले ले, लेकिन उसका कुल का भी विनाश ही होता है। उसी प्रकार से सुबरन कलश सुराभया, उसी तरह से सोने के कलश में, कलश होता है ना बच्चों, सोने के कलश में अगर शराब रख दी जाए, क्या रख दी जाए बच्चों? शराब। किसमें? सोने के कलश में। तो क्या है कि वो क्या नहीं बन सकती, वो कभी भी अमृत नहीं बन सकती। सोने का कलश है, उसमें हमने शराब भर दी, अब वो तो कितना ही सोने का है, लेकिन वो शराब ही रहेगी, वो अमृत नहीं बन सकती। अर्थात बुरी वस्तु बुरी ही रहती है, कर्म अच्छे होना चाहिए। हमें कर्मों पर ध्यान देना चाहिए बच्चों, हमें किस पे ध्यान देना चाहिए? कर्मों पर ध्यान देना चाहिए। अच्छे व्यक्ति की भी निंदा हो जाती है अगर कर्म बुरे हों। साधु निंदा सोए, साधु है वो, सज्जन है, लेकिन उसकी भी निंदा हो जाएगी। कैसे? अगर वो कर्म अच्छे नहीं करेगा। अब आगे का पढ़ेंगे हम बच्चों, सबद। अगले का नाम क्या है? सबद। कवि के, इसमें भी इसके कवि कौन है? कबीरदास जी। कवि कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, नामे देवल नामे मस्जिद, ना काबे कैलाश में। कवि कहते हैं कि मनुष्य ईश्वर को हर स्थान पर ढूंढता है। कोई मंदिर में जाके ढूंढता है, कोई मस्जिद में ढूंढता है, कोई धार्मिक स्थल धर्म यात्रा करने जाते हैं वहाँ काबे में ढूंढता है, कोई कैलाश में ढूंढता है। तो कबीरदास जी क्या कह रहे हैं? ना मैं देवल, ना तो मैं मंदिर में हूँ, देवल का अर्थ है मंदिर, ना मैं मस्जिद, ना मैं मस्जिद में हूँ, ना काबे कैलाश में, ना मैं काबा में हूँ और ना मैं कैलाश में हूँ, ना तो कोने क्रियाक्रम में, नहीं मैं किसी क्रियाक्रम में हूँ। अर्थात ये जो पूजा पाठ होते हैं ना, दिखावा है, मन से ईश्वर को दो मिनट याद कर लो। तो वो क्या कह रहे हैं, ना मैं कोने, ना तो कोने क्रियाक्रम में, मैं किसी पूजा पाठ में भी नहीं हूँ, नहीं योग वैराग में, और मैं किसी योगी के या वैरागी के अंदर भी नहीं हूँ कि मनुष्य सोचे कि हम योगी बन जाते हैं, हम तपस्वी बन जाते हैं, फिर ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी, ऐसा नहीं है। खोजी होए तो तुरते मिलियो, अगर आपको मुझे खोजना है, ईश्वर कह रहे, अगर आपको ईश्वर को खोजना है पल भर की तलाश में, तो खोजी होए तो तुरते मिलियो, तुरंत मिल जाएंगे। कब? पल भर की तलाश में, थोड़ी सी देर की तलाश में, पल भर की तलाश में आपको ईश्वर मिल जाएंगे। कहे कबीर सुनो भई साधो, सब सांसों की सांस में। कबीरदास जी कह रहे हैं, हे सज्जनों सुनो, मैं जो कह रहा हूँ, क्या कह रहे हैं कबीरदास जी कि ईश्वर सब सांसों की सांस में, हर व्यक्ति जो सांस लेता है ना, उसमें ईश्वर निवास करता है। जब ईश्वर ही हमारी सांस के साथ निवास कर रहा है तो ईश्वर हमारे अंदर है, तो हम उसे हर स्थान पर नहीं ढूंढे।
बढ़िया आवाज सुनाई दे रही है आपको मेरी?
धन्यवाद बच्चों।